जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे एसएससी कांस्टेबल जीडी भर्ती के ऑफिशियली स्कोर कार्ड के बारे में। देखिए दोस्तों, आप सभी को पता है कि अभी जितने भी कैंडिडेट अपना स्कोर कार्ड चेक कर रहे हैं वे सभी स्कोर कार्ड किसी थर्ड पार्टी वेबसाइट जैसे कि all exam rank, rank IQ या रैंक मित्रा, ये सभी जो साइट है वहाँ पे स्टूडेंट जो है अभी ये स्कोर कार्ड अपना देख रहे हैं। लेकिन दोस्तों ऑफिशियली ये स्कोर कार्ड यानी कि एसएससी के वेबसाइट पर जो है ये स्कोर कार्ड आपका कब जारी होगा, और देखिए दोस्तों ये स्कोर कार्ड आने के बाद ही आपको पता चलेगा कि आपको normalization marks कितना मिला है। अभी तो काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है अलग अलग वेबसाइट पर जाकर अपना स्कोर कार्ड देख रहे हैं और काफ़ी सारे स्टूडेंट अलग अलग वेबसाइट पर जाकर normalization marks भी चेक कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों वो सभी जो है आपका एक्सपेक्टेड है, रियल नहीं है। वो सभी जितने भी आपको बता रहे हैं सभी जो है एक एक्सपेक्टेड आपका normalization marks बता रहे हैं। तो ऑफिशियली कब तक जो है आपका स्कोर कार्ड और normalization marks जारी होगा आज की इस वीडियो में जानेंगे, और पिछले बार जो है कितने दिनों में आपका रिलीज हुआ था वो भी आपको बताएंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले जानते हैं कि आखिर ऑफिशियली स्कोर कार्ड कब रिलीज होगा। तो देखिए दोस्तों, पिछले बार की बात करें तो पिछले बार जो आपका ऑफिशियली स्कोर कार्ड था वह 8 मई 2023 को रिलीज हुआ था। और दोस्तों आप सभी का रिजल्ट पिछले बार जो है सीबीटी एग्जाम का 8 अप्रैल को आपका रिलीज हुआ था। और इसके अलावा दोस्तों जो आपका आंसर की था वह 18 फरवरी को दोस्तों आपका आया था। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे बात करें तो इस बार जो आपका स्कोर कार्ड है, जब आपका सीबीटी एग्जाम का रिजल्ट आ जाएगा, देखिए दोस्तों सीबीटी एग्जाम का रिजल्ट कब आएगा। सीबीटी एग्जाम का रिजल्ट आपका संभावना है मई मंथ में आने के लिए, इस मंथ में आने की कोई भी संभावना नहीं है, क्योंकि दोस्तों पिछले जितने भी भर्ती है 2021 का हो या 2022 का हो, सभी भर्ती में लगभग दो मंथ समय जो है एसएससी लेता है रिजल्ट जारी करने में। आप सभी पिछले दोनों भर्ती का देखेंगे तो लगभग दो महीना समय जो है लिया गया था। तो दोस्तों यहाँ पे बात करें कि इस बार जब आपका सीबीटी एग्जाम का रिजल्ट आ जाएगा तो सीबीटी एग्जाम रिजल्ट आने के बाद जो है 25 से 30 दिन बाद जो है आपका ये स्कोर कार्ड रिलीज होता है। पिछले बार दोस्तों सीबीटी एग्जाम का रिजल्ट आने के एक महीना बाद जो है आपका ये स्कोर कार्ड रिलीज हुआ था, यानी कि फिजिकल स्टार्ट होने के पहले स्कोर कार्ड जो है आपका आ गया था। तो दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं, इस बार आपका जब सीबीटी एग्जाम का रिजल्ट आएगा उसके 20 से 25 दिन बाद ही आपको स्कोर कार्ड अपना देखने को मिलेगा। तो स्कोर कार्ड आने में अभी आपका समय है, क्योंकि अभी रिजल्ट आएगा उसके बाद स्कोर कार्ड आएगा। तो यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों कि आखिर normalization marks जो है आपको कितना मिलेगा।
और मैक्सिमम जो है कितना मिल सकता है। देखिए दोस्तों, मैं ऑलरेडी आपको पिछले वीडियो में भी बता चुका हूं कि normalization marks डिपेंड करता है आपके एग्जाम शिफ्ट पर, एग्जाम का शिफ्ट के लेवल पर, यानी कि आपके एग्जाम का शिफ्ट अगर हार्ड होगा तो आपको मैक्सिमम जो है पंद्रह नंबर तक आपका मिल सकता है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप सभी को बता दें, अगर आपका एग्जाम का शिफ्ट जो है हार्ड होगा तो आपको 10 से 15 नंबर तक आसानी से मिल जाएगा। पिछले बार जो है काफ़ी स्टूडेंट को बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह इस तरह नंबर मिले थे और मैंने इसके बारे में आपको ऑफिशियली जो प्रूफ था वो भी आपको पिछले वीडियो में दिखाए थे। इसके अलावा दोस्तों अगर आपका एग्जाम का लेवल मॉडरेट होगा तो इसमें पाँच से दस नंबर तक आपका बढ़ सकता है और अगर आपका एग्जाम का शिफ्ट ईजी लेवल का होगा तो आप सभी मान कर चलिए कि ईजी लेवल में जो है किसी किसी छात्र को बिल्कुल नहीं मिलता है। पॉइंट से लेकर zero point five zero, zero point seven three इस तरह जो है इजी लेवल में मिलता है। जीरो से लेकर पाँच नंबर तक आप लेकर सकते हैं कि इतना मार्क्स आपका इजी लेवल के जो छात्र होंगे वैसे कैंडिडेट को इतना नंबर मिल सकता है। अब दोस्तों देखिए किस शिफ्ट का एग्जाम जो है आपका हार्ड हुआ था, किस शिफ्ट का एग्जाम लो हुआ था, ये कैसे आप सभी देखेंगे। तो देखिए दोस्तों इसके बारे में एक मैं जो है ये नोटिस आप देख रहे हैं, ये जो है रैंक मित्रा जो आपका वेबसाइट है उसके द्वारा ये जारी किया गया है और इसमें जो है जितने भी स्टूडेंट आपका एग्जाम का जो है ऑफिशियली स्कोर कार्ड चेक किए हैं उसके आधार पर जो है ये स्कोर आपका रिलीज किया गया है, एवरेज रॉ स्कोर है। देखिए दोस्तों एग्जाम शिफ्ट की बात करें तो आप इस पीडीएफ में ये जो नोटिस आप सभी देख रहे हैं इसे हम टेलीग्राम पर दे दिए हैं, टेलीग्राम से इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ पे exam date, exam shift, average marks और स्टूडेंट देखने को मिलेगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये सभी जो छात्र आप देख रहे हैं इन सभी डेट को, इन सभी शिफ्ट में जो आपका एग्जाम हुआ है ये सभी शिफ्ट जो है आपका हार्ड लेवल का है, यानी कि यहाँ पे संतानवे, संतानवे, अंठानवे, निन्यानवे इस तरह से जो आप एवरेज मार्क्स देख रहे हैं ये दोस्तों जितने भी शिफ्ट है इन सभी डेट को जो है अगर आपका एग्जाम हुआ है इन सभी शिफ्ट में तो आपका शिफ्ट जो है हार्ड लेवल का है, इसमें दोस्तों आपको नंबर ज़्यादा मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखेंगे ये सभी जो आप शिफ्ट देख रहे हैं ये सभी शिफ्ट आपका मॉडरेट लेवल का है, इन सभी शिफ्ट में आपका पाँच से दस नंबर तक मिल सकता है। इसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ आएंगे तो ये जो शिफ्ट आप देख रहे हैं ये सभी शिफ्ट, ये सभी दोस्तों आपका इजी लेवल का शिफ्ट है क्योंकि इसमें एवरेज स्कोर जो है स्टूडेंट का ज़्यादा देखने को मिला है। सबसे दोस्तों इजी जो शिफ्ट था आपका 30 मार्च 2024 का, ये शिफ्ट जो है सबसे ज़्यादा इजी था और इसमें देखेंगे 116 एवरेज स्कोर जो है बना हुआ है, 322 यहाँ पे छात्र के डाटा के अकॉर्डिंग यहाँ पे बताया गया है। तो 30 मार्च का हो गया, 22 फरवरी का हो गया, ये सभी जो शिफ्ट आप सभी देख रहे हैं ये सभी शिफ्ट दोस्तों आपका इजी लेवल का था, तो इसमें नंबर जो है आपका कम मिलेगा। यहाँ पर देख रहे हैं ये सभी जो आप एग्जाम डेट देखेंगे और शिफ्ट, इन सभी में दोस्तों आपका नंबर कम मिलेगा। अगर आप सभी के एग्जाम इन डेट को इन शिफ्ट में है तो आपको नंबर जो है कम मिलेंगे। लेकिन दोस्तों अगर आप सभी यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया है इन सभी शिफ्ट को अगर आपका एग्जाम इन सभी डेट में हुआ है इन सभी शिफ्ट के अंतर्गत, तो आपको जो है ज़्यादातर मार्क्स मिलेंगे। तो ये जो है एक एक्सपेक्टेड है जो कि रैंक मित्रा एक वेबसाइट है उसके द्वारा रिलीज किया गया है। तो दोस्तों इसके थ्रू आप जान सकते हैं कि आपका शिफ्ट इजी था या हार्ड था। एक्सपेक्टेड ये सभी चीज़ें हैं, कोई कंफर्म नहीं है, क्योंकि आपको पता होगा कि कंफर्म दोस्तों एसएससी के वेबसाइट पर ही कोई चीज़ मिलता है, बाकी जो चीज़ें हैं वो सभी एक्सपेक्टेड आपको बताया जा रहा है। लेकिन फिर भी यहाँ पे जो है सभी छात्र जो है अपना स्कोर कार्ड देखते हैं, तो इसके अकॉर्डिंग दोस्तों जितने भी छात्र वहाँ पे स्कोर कार्ड देखे हैं उसके आधार पर जो है ये आपका स्कोर जो है raw score, average raw score जो है वेबसाइट के द्वारा ये रिलीज किया गया है। तो कहीं ना कहीं ये भी आपका सही है, इसमें कोई गलत नहीं है। तो दोस्तों ये आप सभी यहाँ पर देखेंगे, इस पीडीएफ को जो है हम टेलीग्राम पर दे दिए हैं, आप जाकर देख लीजिएगा आपका शिफ्ट इजी था या लो था या हार्ड था, इससे आपको पता चल जाएगा। अब दोस्तों normalization marks भी आप सभी जान गए, स्कोर कार्ड कब तक आएगा ये भी आपको बता दिए। और फिलहाल अगर आप सभी थर्ड पार्टी वेबसाइट के थ्रू स्कोर कार्ड देखना चाहते हैं तो काफ़ी सारे वेबसाइट है, जैसे कि रैंक आईक्यू हो गया, रैंक मित्रा हो गया, ऑल एग्जाम रैंक हो गया, इसके अलावा भी काफ़ी सारे वेबसाइट है जहां पे जाकर आप चेक कर सकते हैं। तो वो सभी जो है थर्ड पार्टी वेबसाइट है, कोई ऑफिशियली साइट नहीं है। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।